नमस्कार दोस्तों मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल माइट यून आडियो में दोस्तों आज की वीडियो में मैं 2000 वाट इस टीरियो एंप्लिफायर के बारे में वीडियो बढ़ाने वाला हूँ 1000 वाट प्लस 1000 वाट इसमें हमें 2 चैनल मिलते हैं दोस्तों ये एंप्लिफायर मैंने अब सेख चौरसिया जी के लिए तयार किया है तो अब सेख चौरसिया जी अगर आप ये वीडियो देख पा रहे होंगे तो आप समझ पाएंगे कि इसमें आपको क्या क्वाल्टी मिल रही है ठीक है दोस्तों और दूसी चीज की दोस्तों ये 2000 वाट का एंप्लिफायर है इसलिए मैं इसकी टेस्टिंग आपको 15 इंची ड्यूल के जो हमारे 1000 वाट के टॉप होते है मैं उस पे आपको चला के दिखाऊंगा मेरे जो छोटे स्पीकर नॉर्मल स्पीकर मैं इस पे आपको चला के नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये एंप्लिफायर बहुत ही पावरफुल एंप्लिफायर है तो इसकी मैं पूरी टेस्टिंग एंप्लिफायर ओपन करके एक एक पार्ट के बारे मैं मैं आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तों फटा-फट से मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पहना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आगे आपको ऐसे ही नौटिफिकेशन मिलते रहें और अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों तक पहुस्ती रहें दोस्तों मैं इस अम्प्लिफायर को ओपन कर लेता हूँ और डिटेल बैडेल आपको हर पार्ट के बारे में बताता हूँ कि हमने इसमें क्या-क्या यूज किया है कौन सा बोर्ड है हमें कितना ओटपुट मिलता है ठीक है दोस्तों तो चलते हैं वीडियो के तरफ और वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों एम्प्लिफायर मैंने ओपन कर दिया है फर्स्ट मैं आपको फ्रेंट पैनल में हमें क्या-क्या ओप्सन मिलते हैं वह आपको दिखा देता हूँ दोस्तों यह stereo amplifier है यानि कि दो channel का amplifier है इसलिए हमें दोनो channel separate मिलते हैं यह हमारा first channel है जिसमें हमें low, mid और high तीन frequency मिलती है आप यह देखिए low, mid, high यह तीन frequency के लिए हमारे first channel के tone है और यह उसका total volume second channel दोस्तों same हमारा low, mid, high और यह हमारा volume दोस्तों यह हमारा main on off आ जाता है और यह हमारी view indicator light या level light भी कह सकते हैं दोस्तों आप कोई भी function घर में करते हैं उसके लिए amplifier बहुत ही best होने वाला है क्योंकि इसमें आपको Bluetooth का option भी मिल जाता है अगर आपके पास mixer नहीं है तो आप इसमें Bluetooth से भी चला सकते हैं और अगर आपके पास mixer है आप इसमें mixer भी connect कर सकते हैं ठीक है दोस्तों अभी चलते हैं दोस्तों amplifier के internal look में मैं आपको दिखा देता हूँ कौन-कौन से board हमने यूज किये हैं दोस्तों यह हमारा 8 pair का board है तो शीवा 2SC-52 का जो की 8 pair का board लगा हुआ है शीवा 5200 हमारे इस side लगे हुए है और 1947 हमारे इस side लगे हुए है और साथ ही यह driver section उपर से fit किया गया है आप देख पा रहे होंगे यह एक लोहे के एंगल से इसमें tight है और इसमें दोस्तों हमें protection inbuilt मिल जाता है आप देख पा रहे होंगे और दो यहाँ पर हमें connector मिलते हैं दो LED यां connect करने के लिए जो की हमारी एक protection के लिए होती है और एक power indicator के लिए होती है और दोस्तों यहाँ पर हमें clip LED भी मिलती है देखिए जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यह लगी दोस्तों, 1000W का output देता है ये board, अगर आप 8 home पे चलाते हैं, तो 800W का output आपको मिलेगा एक channel पे, ऐसा ही सेम दो board हमने इसमें use किये हैं, और इसमें हमने जो power supply use की है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमने 5,5 MPR के 2 bridge use किये हैं, और दोनों चनलन के लिए अलग- दोस्तों, 10,000UF, 100W की capacitor लगे हुए हैं, देखिए मैं दिखाने की कोशिच करता हूँ, यह देखिए सायद आपको दिख रहा हूँ, 10,000UF, 100W के 8 capacitor की power supply इसमें use की है, और दोस्तों जो हमारा यह transformer है, यह भी हमारा double output का है, देखिए, यह हमारा 50,050 का 20A का एक output है, हमारी supply के लिए, और यह 50,050 हमारा second के लिए है, second channel के लिए, ठीक है दोस्तों, transformer आप देख लीजे, बहुत ही heavy quality का लगा हुआ है, देखने में भी काफी heavy है, और यह total हमारा 40A का transformer है, first output 50,050,20A, second output 50,050,20A, और इसके अलावा other भी हमारी निकली, जैसे 12,020,020, जो common supply यहां वो dual channel board का use किया है, जिसमें IC लगी है, TL072 की दो IC लगी है, यह dual channel है दोस्तों, तो हमने tone को wire के थरू, यहां पर sold करके, mount किया है, दोस्तों, यहां में इस Picon socket मिल जाते हैं, input, output के लिए भी, और normal connectors भी मिलते हैं, जो हमें बनाना connectors होते हैं, वो भी हमें आप मिल जाते हैं, देखे, और सभी को connect हमने connector के थरू किया है, जिससे आप कभी board आप निकालते हैं, तो आप turn निकाल सकते हैं, कोई problem नहीं है, और यहां पर जो हमने fan यूज किया है, देखे, 5 इंच के fan है, जो कि हमारे 230 volt AC पर काम करते हैं, डारेक्ट यह 12 volt DC पर चलने वाले fan नहीं है, ठीक LED लगी होती है, यह clip LED, और दो LED हमारी यह है, देखे, यह एक हमारी power LED है, और दूसरी हमारी protection LED है, तो यह तीन LED यहां connection अभी आगे आएगा, आप यहां देख पा रहे होंगे, यहां पर LED अभी नहीं लगी हुई है, जिनका यह set है, उनको थोड़ा जल्दी थी, तो मैंने अभी इसमें नहीं लगाई है, बढ़ यह मैं लगा के उनको दूँगा, दोनों चनलन की अलग-अलग LED यहां पर लगी होंगी, और आप जो भी आप बनवाएंगे हमसे, तो उसमें यह LED आपको लग के मिलेंगी, दोस्तों यह इस amplifier का backlog है, आप देख लीचे, दोस्तों फर इंच के ड्यूल टॉप पे, यानि की हमारा 900 वाट का एक टॉप है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यह मेरा 900 वाट का एक टॉप है, यानि की टोटल मैं इस पे 1800 वाट का प्रॉपर लोड डाल के आपको चला के टेस्टिंग दिखाने वाला हो, क्योंकि दोस्तों जो मेरे बॉक्स हैं जिसमें मैं आपको टेस्टिंग दिखाता हूँ, तो वो बॉक्स काफी छोटे हैं, उससे आपको टेस्टिंग समझ में नहीं आएगी, दोस्तों आप देख रहे होंगे, एम्पलिफार मेरा अन है, इसमें मैंने ब्लुटूथ कार्ड भी इन्मिल्ट रखा है, इनकेस आपको कभी ब्लुटूस से चलाना हो, फार्टी फंक्शन में मिक्सर से चलाना हो, आप हर तरह से इसको आपरेट कर सकते हैं, दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, देखे, शेट अन है, फैन की आवास से आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है दोस्तों, बहुत ही वायर हमने इसमें यूज किये है, जो कि हमें बढ़िया, हमें इसमें एंपियर मिले, हमें बढ़िया ओपुट मिले, पावर सप्लाई के बारे में आप लोग जानते हैं ये दोस्तों, आर्ट केपिस्टर की पावर सप्लाई जैसा कि पहले मैंने आप लोग को बताया था, और दोस्तों, एक चीज मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा, कुछ लोगों का डाउट है, कि मैं बढ़ियरा बाहर से पर्चेस करता हूँ, या कहीं से मंगाता हूँ, तो मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूँगा, कि इसमें आपको सभी बढ़ियों पे मेरा नाम देख प्रेटेट मिलेगा, दोस्तों, बैक साइट से आपको एक चीज दिखा देता हूँ, कि इसमें हमें क्या क्या क्नेक्शन मिलते हैं, दो इन्पुट, आप स्पीकॉन से भी लगा सकते हैं, और नॉर्मल भी इन्पुट लगा सकते हैं, आउटपुट इस पीकॉन से भी मिले को रिपेर कर सकते हैं ठीक है दोस्तों और सभी बोर्ड में हमारे प्रोटेक्शन से लेकर सब कुछ इन बेल्ड है इसलिए आपके अम्प्लीफायर में जल्दी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है तो ये अम्प्लीफायर आप हमसे बनवा सकते हैं बहुत ही बढ़ियां क्वाल दोस्तों देख रहें कितना पढ़ियां पावर आपको मिल रहा है दोस्तों ये स्पीकर भी बहुत अच्छी क्वाल्टी के हैं क्योंकि जब तक आप स्पीकर आप बढ़ियां क्वाल्टी के नहीं यूज करते हैं एम्प आप कितना भी अच्छा ले लीजिए आपको बढ़ियां उटपुट नहीं मिलेगा क्योंकि दोस्तों दोनों का ही त आप देख लीजेगा और इस पीकर में जो हमारा बेस आएगा वो आप देखिएगा की येखिज की ये वे वेखिएगा और AO TV निनला की ये खिख वेखिए में झाला की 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 है 2 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है तो दोस्तों टेस्टिंग सहाब नेक्स्ट वीडियो दोस्तों जो हमारी आनेवाली है वो तीन हजार वाट के टू पॉंट वन के बारे में आने वाली है फुल डिटेल वीडियो में आपको बना के दूंगा तो ज्यादसे ज्यादा इस वीडियो को लाइक सबस्क्राइब करिए अपने फैंट सकल में श कर दोस्तों